नमस्कार मैं कशिश आप देख रहें वीके नियूज सपनों की एक अपनी अलग सी दुनिया होती है सभी को अलग-अलग तरीकों के सपने आते हैं कभी अच्छे तो कभी बुरे तो कभी डरा देने वाले सपने वो है जो रियल नहीं होते बलकि एक सोच है जो हम चाते हैं कि भविशे में हमें ये मिल जाए जो सपने हम नीद में देखते हैं वे कही न कही हमारी जिन्दी से जुड़े हुए होते है सपने में कई बार हम ऐसी घटना देखते हैं जो हमारे पास्ट से जुड़ी हुई होती है या फिर वो देखते है जो आने वाले भविशे में होने वाला है लेकिन क्या आपको पता है कि एक ऐसा सपना जो आपको माला माल बना सकता है जी हाँ आपने सही सुना ऐसा हो जाए तो आपकी तो बल्ले बल्ले हो जाएगी क्योंकि आपको बता दे कि सपने से हमें एक मैसेज मिलता है कि आपके साथ ऐसा हो सकता है वही सपने तो हमें काफी आते हैं नेकिन हमें नहीं पता होता है कि किस सपने का क्या मतलब है बस वही आज हम आपको बताएंगे कि ये सपना देखा तो आप कैसे हो सकते हैं माला माल कुछ सपने बेहत शुब होते हैं इन सपनों का आना व्यक्ति को धनलाब होने के संकेद देता है साथ ये पुराने रुके कामों के जल्द पूरा होने का इश्चारा भी है आज हम ऐसे शुब सपनों के बारे में जानते हैं जो धनलाब तरक की जैसी शुब घटनाओं का संकेद देते हैं जैसे सपने में घोड़ा देखना ऐसा हुआ होगा आपके साथ कि अपने सपने में कई बार घोड़ा देखा हो स्वयम को गोड़े की सवारी करते हुए देखने का मतलब है कि आपके आने वाला जीवन खासा खुशहाल रहेगा वह घोड़े को तेज दोड़ते हुए देखने का मतलब है कि किसी महतपून काम में आपको असानी से सफलता मिल जाएगी वैसे तो हम साप से बहुत डरते हैं लेकिन यही साप हमें माला माल करने में बहुत काम आते हैं अगर सपने में साप को बिल में या उसके आसपास देखा जाए तो यह धन मिलने का संकेत देता है यानि कि आपको माला माल बना सकता है सपने में खुद को नए कपड़े पहने देखना ऐसा सपना अच्छे भविशे का संकेत देता है जिसमें सुक सम्रदी दोनों ही मिलने वाली है खुद को पेड़ पर चड़ते हुए देखने का मतलब है कि आपको अच्छानक कई से पैसे मिलने वाले है लेकिन वही किसी महिला को डांस करते देखना ऐसा सपना भी दनलाप का संकेत देता है हमें पानी से डर लगता है होता है कि पानी में अगर हम स्विमिंग करने जाये या फिर गोता खोल की बात की जाये कई न कई डर बना रहता है लेकिन अगर सपने में खुद को पानी में डूपते या पानी पीते हुए देखें तो आपको पुराना काम रुका हुआ सही हो जाता है इसका यह संकेत होता है पैसा वापिस मिलने वाला होता है इस तरह के संकेत पानी पीते हुए या फिर पानी मे खुद को जाते हुए देखने का होता है आप जानकर हैरान हो रहे होंगे कि इस तरीके के सपनों से क्या सच में माला माल हो सकते है आगे भी आपको बता दे कि सपने में मदुमक्खी का छटा ऐसा सपना भी अचानक धन दिलाने का संके देता है मदुमक्खी से बहुत डरते और छट्टे को चूने से भी डरते है लेकिन रही अगर सपने में देख ले तो माला माल हो सकते है सपने में देवी देदा को देखना ये सपना बहुत ही ज़ाधा शुप संकेत देता है या पाट दन के साथ-साथ खुशाली मिलने का भी संकेत होता है वही अगर हम घर पे दीपक जलाएं तो हम दीपक क्यों जलाते हैं इसलिए जलाते हैं ताकि घर में रोशनी बनी रहे इसलिए अगर सपने में भी ये देखेंगे तो इसका शुप संकेत ही मिलेगा और संकेत हो सकता है कि बड़े काम में असानी से सफलता मिल जाए ऐसे ही सपने आपको कर सकते हैं माला माल इस लेख में डीकरी सूच रहे हैं सामाने जानकारी और मानेताओ पर अधारित है वीके न्यूज इनकी पुष्टी नहीं करता है यह जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करकर जरूर बताए देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहे हैं वीके न्यूज और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले